नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक्सप्लेन सेवन मिनट सीरीज में, जहां हम बात करेंगे वर्ल्ड स्लॉथ बियर डे। जी हां, भालू दिवस की, विश्व का पहला भालू दिवस मनाया गया। स्वागत है सभी का Adda247 यूपीएससी पर, जहां मैं हूं दोस्तों आपका संग आशीर्वाद। ये बात करते हैं, चर्चा करते हैं इस टॉपिक के ऊपर।
sloth bear, जी हाँ दोस्तों, sloth bear या अपना भालू, अपना डांसिंग बियर, अपना नाचने वाला भालू दोस्तों, उसकी बात करें। sloth bear खूंखार होते हैं वैसे तो, लेकिन अपने यहाँ डांसिंग बियर कहते हैं इसको हम लोग यहाँ पर। तो sloth bear, world sloth bear day, विश्व का पहला sloth bear दिवस मनाया गया 12 अक्टूबर को। आइए बात करते हैं इसके बारे में, sloth bear day. जी हाँ, तो sloth bear के बारे में चर्चा करें तो यहाँ पर sloth bear, जिसे अपना काला भालू या काला रीछ कहते हैं हम लोग कई बार अपनी जगह में, काला भालू या काला रीछ जो होता है उसकी बात करें दोस्तों हम लोग, तो sloth bear day मनाया गया दुनिया का पहला, विश्व का पहला sloth bear day मनाया गया। 12 अक्टूबर को मनाया जाएगा हर साल ये, अब 12 अक्टूबर को मनाया जाएगा दोस्तों। इस बार पहली बार मनाया गया sloth bear. क्वेश्चन आ सकता है यहाँ से आपके लिए। sloth bear की बात करें, समझिएगा इसका उद्देश्य क्या है डे का, अवेयरनेस को बढ़ाना, कंजर्वेशन के अप्रोच को बढ़ाना, संरक्षण को बढ़ावा देना, व्हाटएवर। तो वो तीन बातें। लेकिन काम की बात क्या है दोस्तों, आईयूसीएन कैटेगरी में किस स्थान पर है ये? आईयूसीएन में आता है वर्नेबल, यानी सुभेद्य श्रेणी में आता है आईयूसीएन की, ये आईयूसीएन की सुभेद्य श्रेणी में आता है ये, ठीक है। इन पॉइंट बात है कहाँ कहाँ मिलता है, मुख्यतः भारत में, नेपाल में, श्रीलंका में इसकी प्रजातियाँ पाई जाती हैं। और endemic to the Indian subcontinent, जी हाँ, भारतीय उपमहाद्वीप में है और इसके 90% आबादी तो केवल भारत में ही पाई जाती है। भारत के अलावा नेपाल और श्रीलंका में पाया जाता है दोस्तों। ये 90% इंडिया में पाया जाता है इसकी आबादी का। लेकिन हाँ, ऑफकोर्स विश्व में भालुओं की 9 प्रजातियाँ हैं भालुओं की, उसमें से एक प्रजाति है sloth bear, इसका 90% इंडिया में पाया जाता है और बाकी नेपाल और श्रीलंका मिलते हैं दोस्तों ये, ठीक है। sloth bear समझते होंगे आप लोग, इसको हम डांसिंग बियर या sloth bear. क्या ये आक्रमण करता है लोगों के ऊपर, क्या अटैक कर सकता है ये? जब तक उसको मारें तो अटैक नहीं करता ये। चींटियाँ खाता है, दीमक खाता है, वो सब खाने में बिलीव करता है ये sloth bear. बहुत अटैकिंग नहीं होता, हमारे डांसिंग बियर भी कहते हैं इसको, नाचने गाने वाला बियर का आराम से दोस्तों समझ में आएगा आपको यहाँ पर। आ, किसने मनाया इस दिवस को, डे आयोजित किया गया किसके कहने पर, समझिएगा, वाइल्ड लाइफ एसओएस इंडिया। जी हाँ, वाइल्ड लाइफ एसओएस इंडिया, ये एक संगठन का नाम थोड़ा याद रखिएगा, ये काफ़ी लंबे समय से प्रयास कर रहा है sloth bear को बचाने के लिए। वाइल्ड लाइफ एसओएस इंडिया द्वारा इसको आयोजित किया गया। ये ये लंबे समय से कार्यरत है sloth bear के संरक्षण के लिए दोस्तों यहाँ पर। इसके अलावा आईयूसीएन, जो आईयूसीएन के इसके साथ वाइल्ड लाइफ एसओएस के साथ आईयूसीएन की एक संस्था है, आईयूसीएन की एक सब स्पीसीज संस्था है, आईयूसीएन स्पीसीज सर्वाइवल कमीशन। जी हाँ, इसको कहते हैं आईयूसीएन एसएससी। तो आईयूसीएन एसएससी और वाइल्ड लाइफ एसओएस, इन दो संस्थाओं ने मिलकर इसको सेलिब्रेट करने का फैसला किया है। नाम थोड़ा याद रखिएगा, एग्जाम में काम आ सकते हैं। वाइल्ड लाइफ एसओएस और आईयूसीएन एसएससी, आईएसएससी का मतलब स्पीसीज सर्वाइवल कमीशन दोस्तों, इन दोनों मिलकर आयोजित किया इस फंक्शन को वर्ल्ड Sloth bear day दोस्तों मनाया गया है यहाँ पर। काम की बात क्या है, हमारे यहाँ स्लॉथ बियर मुख्यतः जंगलों में तो पाए जाते हैं, चिड़ियाघर में भी पाए जाते हैं हमारे यहाँ स्लॉथ बियर। हर चिड़ियाघर में एक या दो भालू इस प्रकार कई बार तीन चार भालू भी होते हैं हमारे यहाँ पर। तो सेंट्रल जू अथॉरिटी है प्लस मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट है, ये सब शामिल थे इस इस बियर डे को मनाने के लिए। अच्छी बात है यहाँ पर इस दिवस को मनाया गया मंत्रालय द्वारा, हमारे केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण द्वारा इसको मनाया गया, काफ़ी अच्छी बात दोस्तों। इन पॉइंट बात क्या है समझिएगा, इसका जो प्रोटेक्शन है आईयूसीएन की लिस्ट में कौन से पर है, वर्नेबल है ये ये जीव वर्नेबल श्रेणी में आता है और भारत सरकार ने इसे शेड्यूल एक में शामिल कर रखा है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की। हिंदी में कहा जाए वन्यजीव अभ्यारण्य संरक्षण अधिनियम जो है, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में शामिल है, यानी इसका स्टेटस वही है जो कि टाइगर का है, राइनोस का है या एलिफेंट का जो सुरक्षा का दायरा है, संरक्षण का स्तर है, वो इसका भी भालू का वही स्तर है दोस्तों। जी हाँ, इन पॉइंट अपने आप में स्लॉथ बियर मेलुरसस यूनिसस इसका नाम है, तकनीकी नाम या क्लासिफिकेशन कहते हैं दोस्तों हम लोग यहाँ पर। भारत और नेपाल श्रीलंका पाया जाता है दोस्तों ये। इसे हम आमतौर पर भारतीय भाषा में कई बार कहते हैं डांसिंग बियर भी कहते हैं इसको हम लोग, डांसिंग बियर के नाम से भी इसको जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, अब इन पॉइंट बात है, बताया मैंने वाइल्ड लाइफ एसओएस और एसएससी जो है आईयूसीएन का एसएससी स्लॉथ बियर इसने आयोजित किया। इन पॉइंट बात है इसकी शुरुआत कहाँ की गई, आगरा में। जी हाँ, थोड़ा सा जान लीजिए आगरा वाला फैक्ट। आगरा का फैक्ट क्या है, आगरा में भालू संरक्षण केंद्र है दोस्तों हमारे पास, एक बियर कंजर्वेशन सेंटर है। ये याद रखिएगा भारत का पहला, मैं कहूँ दुनिया का सबसे बड़ा संरक्षण केंद्र है भालुओं के लिए। तो भालू स्लॉथ बियर को बचाने का, स्लॉथ बियर को कंजर्व करने का दुनिया का सबसे बड़ा केंद्र अगर कहीं है तो आगरा का है। आगरा में क्या है उसका नाम, भालू संरक्षण केंद्र या बियर कंजर्वेशन सेंटर दोस्तों। ये कहाँ पर है, आगरा मनाया गया था। इसकी स्थापना तेईस साल पहले की गई थी 1999 में। और किसने किया था, यही संस्था थी वाइल्ड लाइफ एसओएस, भालुओं को बचाने के लिए जानी जाती है संस्था दोस्तों। वाइल्ड लाइफ एसओएस ने आयोजन किया था या इसको बनाया था सेंटर को आगरा या यूपी के वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के सहयोग से। जी हाँ, यूपी सरकार के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के सहयोग से वाइल्ड लाइफ एसओएस ने 1999 में आगरा में दुनिया का पहला स्लॉथ bearconservation सेंटर या sloth bearconservation सेंटर की स्थापना की थी। ये फैक्ट याद रखिएगा, काम आएगा। इसीलिए पहले बियर डे का आयोजन की शुरुआत कहाँ हुई, आगरा से हुई। आगरा में मनाया गया पहली बार समिट ये। एक बार और याद रखिएगा, तो भारत में या दुनिया भर में आठ प्रजाति मिलती है भालुओं के दोस्तों, आठ बोल रहा था, नौशाद बोल दिया मैंने, आठ मिलती हैं। इनमें से स्लॉथ भालू एक प्रजाति है। खास बात लाखों होते हैं इसके, जो इसका जो इसका जो पेट होता है वहाँ पर एक वी आकार का शेप बना होता है। मेरे पास फोटो है क्या इसका? नहीं, वी आकार का शेप होता है दोस्तों, इसमें नहीं दिख रहा। जैसे आप देख रहे हैं, ये देख रहे हैं, इस फोटो शायद दिख रहा हो तो आपको, ये स्लॉथ बियर का फोटो लगा, ये क्या दिख रहा हो, वी शेप यहाँ पर। इसके चेस्ट पर वी शेप का व्हाइट कलर का एक पैच होता है स्लॉथ बियर के चेस्ट चेस्ट पर, तो थोड़ा याद रखेंगे इसको हम लोग, ठीक है।
नाखून होते हैं इसके, और दीमक चींटियों को खाता है, मुख्यतः बाहर निकालने में काम आते हैं दोस्तों ये, ठीक है। 90 परसेंट स्लॉथ बियर भारत में पाए जाते हैं, बताया मैंने आपको यहाँ पर ये। चलिए, क्या क्लियर हमको ये न्यूज़? क्या क्या याद रखना है दोस्त, समझिएगा। एक संस्था का नाम याद रखना है आपको, बात बता रहा हूँ मैं, वाइल्ड लाइफ एसओएस। ये दुनिया में सबसे बड़ी संस्था है भालुओं को बचाने की, वाइल्ड लाइफ एसओएस। आईयूसीएन की एसएससी, स्पीसीज सर्वाइवल कमीशन, याद रखना है आपको। आगरा का बियर कंजर्वेशन सेंटर आगरा में है दोस्तों, उसको याद रखना है। स्थापना हुई थी 1999 में, ये याद रखना है। भालू स्लॉथ बियर वर्नेबल कैटेगरी में आता है, इसे वी शेप से पहचानते हैं, इसके सीने में जो वी शेप होता है उससे पहचानते हैं, ठीक है। इसके अलावा और कुछ जानना है हमको, ये नेपाल में, इंडिया में और श्रीलंका में पाया जाता है। इसकी बात हो गई आपके साथ। 90% इंडिया में पाए जाते हैं केवल स्लॉथ बियर। और 12 अक्टूबर को मनाया जाएगा पहला, या 12 अक्टूबर से मनाया जाएगा पहला स्लॉथ बियर डे या वर्ल्ड स्लॉथ बियर डे। हो भाई दोस्तों फैक्ट सारे हमारे।
थैंक यू दोस्तों, कैसा लगा सेशन कमेंट बताइए कमेंट के बॉक्स में। दोस्तों याद रखिएगा इस सैटरडे शाम सात बजे अफ्रीका मैप पर एक लॉन्ग क्लास आपका मैराथन क्लास दोस्तों, कंप्लीट कॉन्टिनेंट अफ्रीका की बात करेंगे आपके संग शाम सात बजे सैटरडे को, ठीक है, मिस नहीं करना है। बाकी आप जुड़ सकते हैं मेरे current affairs प्रोग्राम के साथ। डेली क्लास होता है दोस्तों, Y six zero five code use करें, जुड़िए मेरे साथ इस बैच में जहां आपकी डेली क्लास होती है, वीकली आपको PDF मिलती है हिंदी एंड इंग्लिश में दोस्तों। Thank you.